सर्वेभ्यो नमः। क्या सोच के आए हैं आज आप लोग सेशन में? मैं बहुत कुछ सोच के आया हूँ। मैं पिछले तीन साल से, पिछले ढाई साल से डी ट्रिपल एस बी पे मेहनत कर रहा हूँ। मेरा कुछ लक्ष्य है, उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए बहुत अधिक परिश्रम करता हूँ। उस लक्ष्य में ये निर्धारित है कि बहुत सारे सिलेक्शन देने हैं, बहुत सारे लोगों को अध्यापक बनाना है, बहुत सारे लोगों का सपना पूरा करना है। यही सपना जो है मेरा है और इसी सपने के साथ मैं आज आप लोगों के बीच में उपस्थित हुआ हूँ। कहानी सुनानी है आप लोगों को, आवेदन से लेकर के सिलेक्शन की क्या कहानी है वो सब कुछ बताना है आप लोगों को, जो मेरा अपना अनुभव है और जिस अनुभव के साथ कुछ लोगों ने जुड़ करके सिलेक्शन लिया है, ये सब मैं आप लोगों को बताने आया हूँ। क्या आवाज़ ठीक नहीं आ रही है क्या? एक बार आप लोग फटाफट से मुझे बता दीजिएगा, ऑडियो वीडियो ठीक नहीं है क्या? सब लोग बताओ फटाफट से। वॉइस कम एक ही व्यक्ति को ऐसा है या सबको ही ऐसा लग रहा है कि वॉइस कम है? आवाज़ ठीक नहीं है क्या? एक बार बताना सब लोग फटाफट से कमेंट करके। वॉइस जो है मेरे हिसाब, हाँ वॉइस कम ही है शायद, तो कोई नहीं, आपको आवाज़ थोड़ा सा हम लोग बढ़ा देते हैं। अभी देखिएगा, अभी आवाज़ आप लोगों को दमदार सुनाई देगी। आज मेरी आवाज़ वैसे भी दमदार है ही, क्योंकि जैसे जैसे जब कुछ सोचा होता है और वो हो जाता है तो आवाज़ तो दमदार होगी ही। अभी आवाज़ ठीक लगेगी आप लोगों को, फटाफट से बता दो हाँ या ठीक है या नहीं है। आप लोगों को कुछ फोटो दिखाता हूँ आज की पहले, उसके बाद हम लोग बात करेंगे। एक पी पी टी आप लोगों के सामने रखता हूँ। ये पी पी टी आज से दो साल पहले बनाई थी या डेढ़ साल पहले करीब करीब बनी होगी। और कुछ अध्यापक हैं हमारे साथ, ये वो हैं जो पिछली बार की टॉपर हैं दो हज़ार इक्कीस की, बिट्टू रानी जी, आप लोगों ने इंटरव्यू देखा ही होगा। और आ, कहाँ है ये? सिरसपुर, जी जी ट्रिपल एस सिरसपुर में जो है। कितने नंबर आए थे इनके? अट्ठासी नंबर थे सेक्शन बी में, कम थे नंबर इनके थोड़े से, सेक्शन ए में ठीक थे। कुल मिलाकर के एक सौ छियालीस दशमलव आठ पाँच नंबर जो है इनके रहे हैं।
बड़ी भयंकर कहानी है इनकी, आप लोगों ने यूट्यूब पर भी सुनी होगी। मैं भी इस कहानी को जितना देखता हूँ, जितना सुनता हूँ, उतना मुझे प्रेरणा मिलती है इस कहानी से कि एक महिला जिसके अपने तीन बच्चे हैं, जिसका अपना भरा पूरा परिवार है। पता है मैं ये कहानी क्यों दिखा रहा हूँ आप लोगों को? क्योंकि सपने पूरे करने के लिए कितने परिश्रम की आवश्यकता होती है, बस यही सीखना है। आप लोग आज क्लास में तो जुड़े हैं, पर अगर ये परिश्रम नहीं सीख पाए ना आप लोग, तो सिलेक्शन होगा नहीं। ये बात मैं आप लोगों को पहले से कह रहा हूँ। मैं आप लोगों को सीधा सीधा वहां की बात बता रहा हूँ। मुझे कोई मतलब नहीं है कि कौन व्यक्ति एग्जाम दे रहा है कौन नहीं दे रहा है, मुझे मतलब उस व्यक्ति से है जो सिलेक्शन के लिए परिश्रम करने आया है। तो आप लोग जो है अपना देखिएगा। इनकी बारे में अगर आप लोगों को बताऊं, एक सिलेबस तय करना, उसके लिए एक रास्ता बना लेना, उस रास्ते पर चलने के लिए दो दो ढाई ढाई बजे बज जाते थे, लेकिन डेली का काम डेली जो है वो पूरा करना इनको होता था, तब जाकर के ये सोती थी। तो ऐसे ही नहीं टॉपर बन जाता कोई भी। और ये नीतू जी हैं, इनका भी सिलेक्शन हुआ था, इनके एक सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच आठ अंक हैं, इनका सिलेक्शन हुआ है। और ये नांगलोई में इनका पोस्टिंग हुई थी। इस व्यक्ति की कहानी आप लोगों को बताऊं, ये फौज में व्यक्ति है और अपना जो है ये किस उसमें थे मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन वहीं ड्यूटी करना होता था, रात्रि में आकर के दो घंटे की सिर्फ ये पढ़ाई करते थे। और जियोग्राफी से पढ़े हुए व्यक्ति, मतलब इनका जे आर एफ हो रखा है जियोग्राफी में, उसके बाद संस्कृत में अध्यापक बन गए। पर ये क्या करते थे, रात्रि में दो घंटे की जो क्लास हो रही थी मेरी, उस क्लास में डेली जुड़ते थे। एक महीना लगातार इन्होंने पढ़ाई की संस्कृत की और ये अध्यापक बन गए हैं। और नंबर भी कितने हैं इनके, नंबर हैं निन्यानवे दशमलव सात आठ, ठीक है, छियालीस नंबर कॉमन सेक्शन में, तिरपन नंबर संस्कृत में। संस्कृत का व्यक्ति न होते हुए भी संस्कृत में अध्यापक बन गया है ये व्यक्ति। ये पूनम रानी जी हैं, आप लोग देख ही सकते हैं, ठीक ठाक एज है, उसके बाद भी जो है सिलेक्शन लिया है। बहुत लोग कहते हैं जी परिवार है जी, बच्चे हैं जी, ये है जी, वो है जी, उसके बाद सिलेक्शन नहीं हो पाता है। लेकिन आप लोगों के सामने में एग्जाम्पल, कुछ ही एग्जाम्पल है मेरे पास, सारे तो है भी नहीं जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। परमिला जी, इनके नोट्स भी मेरे पास, अगर मैं यूट्यूब अपना वो खोलूँ ना, अपना टेलीग्राम खोलूँ या व्हाट्सएप खोलूँ, मेरी चैटिंग पड़ी होगी जो लोग अपना होमवर्क करके दिखाते थे रोज, उन लोगों का नोट्स ये हैं। और एक सौ ग्यारह नंबर इनके आए थे। ये मैंने यहाँ सब कुछ लगाया हुआ है, सब कुछ ओरिजिनल है, कुछ भी एडिटेड नहीं है भाई। और मानिक्य बहुगुणा, ये बैच के ही स्टूडेंट थे हमारे, आ, ये भी इनका सिलेक्शन, इनका तो खैर होना था, मुझे पहले से पता था, पर आ, नंबर मुझे जितने सोच रहा था उतने नंबर नहीं आए। ये आ, अच्छी पढ़ाई करते थे। ये व्यक्ति बिहार से एक दिन मुझे फ़ोन करके कहता है कि सर आपके भरोसे जो है मैं फॉर्म भर दे रहा हूँ, जैसे जैसे कहोगे मैं बहुत ज़्यादा पढ़ नहीं पाऊँगा, लेकिन ये है क्योंकि ये विद्यालय चलाते थे, इनका खुद का विद्यालय था वहाँ पर, मैं व्यस्त रहता हूँ, ये बोल रहे थे। संस्कृत बहुत अच्छी नहीं थी पहले, ये बोला इन्होंने, और फ़ोन करके बोले कि बस ये बताओ कि सर क्या क्या करना होगा, इतना पढ़ना होगा, उतना पढ़ना होगा, मैं पढ़ लूँगा, और कुछ क्वेश्चन दे दो आप मुझे, बस मैं उनको जैसे तैसे पढ़ लूँगा और मेरा सिलेक्शन करा दो आप।
और इस व्यक्ति ने परिश्रम किया और यहाँ है आज अध्यापक बन गए हैं ये दिल्ली में। अपना वहाँ का बिहार का विद्यालय जो है वहाँ से बहुत अधिक जो इन्होंने सपना सोचा था वो पूरा नहीं हो रहा था। छियानवे अंक आए, थोड़ा सा किनारे पे पास हुए, पर हाँ इनका सिलेक्शन हुआ। और ये व्यक्ति साइंस पढ़ा हुआ व्यक्ति, इसका फ़ोन आया मुझे, बोले अभिषेक हैं ये, अभी तो आ, अब तो इनकी सैलरी जो है वो जब देखते हैं तो बताते हैं। फ़ोन आया कि सर साइंस पढ़ा हुआ व्यक्ति हूँ, संस्कृत मुझे जो है नहीं आती। ये उदाहरण इसलिए बता रहा हूँ आप लोगों को, लेकिन कोई भी व्यक्ति कहीं से भी जो है वो परिश्रम करे तो अध्यापक बन सकता है, पर मेहनत बहुत की है। मैंने भी इस बैच के साथ बहुत मेहनत की थी, इन्होंने भी जो है इन सब लोग अभ्यर्थियों ने बढ़िया मेहनत की है। नंबर इनके जो हैं वो एक सौ अट्ठाईस, देखो कम नंबर नहीं है भाई, पिचासी नंबर संस्कृत में साइंस पढ़े हुए व्यक्ति के। तो नेगेटिव मार्किंग के बावजूद जो है, मुझे अभी तो तुम देखना, मैंने जो कट ऑफ बनाई की वीडियो बनाई है ई एम आर एस को लेकर के, उस पर कुछ लोग कह रहे हैं ये होगा वो होगा, पर हम दिखाएंगे आप लोगों को, अभी ऐसे ही कुछ भी आकलन नहीं करते। और इनका देखो ये भी पूरा परिवार के साथ जो है, ये सब विवाहित, ज़्यादातर लोग विवाहित हैं, और ये हुआ इनका सिलेक्शन हो गया है। और ये जो है रचना यादव जी हैं, इनका सिलेक्शन हुआ, एक सौ चौदह अंक है इनके। और ये तो अभी भी पढ़ती हैं। रेखा सांगवान परिवार है, सब कुछ है, उसके बावजूद अभी भी इन्होंने यू जी सी नेट के बैच में एनरोल किया हुआ है, अभी भी पढ़ाई करती, पढ़ने का शौक है। मैंने मना भी किया कई बार के थोड़ा सा कोई नहीं अब हो गया, लेकिन नहीं सर पढ़ना है, आगे बढ़ना है, तो आ, पढ़ाई करनी है, बस पढ़ती हैं अभी भी। और एक सौ ग्यारह नंबर के साथ सिलेक्शन हुआ है इनका। और रेणुका जी जो हैं, रेणुका जी का सिलेक्शन हुआ, देखो आप लोग देख ही रहे हो, एक सौ इकतीस नंबर इनके आए थे। और संगीता चौहान, मतलब मैं फोटो अब देख पा रहा हूँ, नाम से मुझे बहुत सारे लोगों का याद है क्योंकि फोटो कम देखता था, ये लोग अपना होमवर्क भेजते थे मुझे। तो इनके नंबर जो है मैं देख रहा हूँ अट्ठानवे नंबर है इनके। इनकी कहानी तो अद्भुत है, दो हज़ार दस से लगातार एग्जाम दे रही थी ये, और इन्होंने जो है सीमा जी ने, अभी भी इनका फोन आता है, दोनों लोग घर भी आए थे, पति पत्नी दोनों घर आए, आकर के इन्होंने बहुत सारी बातें कही, रोने लग जाती है फोन पे जब भी कि सर बिल्कुल आशा तोड़ दी थी। उनके लिए बता रहा हूं जिनकी एज उनतालीस चालीस साल हो गई है, उनतालीस साल हो गई है, चालीस नहीं हुई है, ये एग्जाम्पल है आप लोगों के लिए। लेकिन पता है रजिस्टर भी दिखाए इन्होंने मुझे अपने के सर देखो इतने रजिस्टर मैंने भर दिए, क्योंकि मैंने जो जो कहा, मैंने कहा भाई कलम घिसनी पड़ेगी तब सिलेक्शन होगा, इन्होंने कलम घिस के दिखाई है। ये आप लोगों को पता है क्यों बता रहा हूं मैं आज। आज आप लोगों में जोश होगा, वैकेंसी आ गई है, जोश जो है उस जोश को थोड़ा सा होश के साथ, थोड़ा सा सही डायरेक्शन के साथ अगर आप लोग प्रयोग कर लोगे ना तो सिलेक्शन हो ही जाएगा आप लोगों का। ठीक है, एक सौ बीस नंबर है इनके, और बावजूद पूरे परिवार के बावजूद, ये इनके पति भी अध्यापक है, सबके बावजूद जो है पढ़ाई करती थी और चयन इनका हुआ है। संगीता यादव नाम से हमारे यहाँ तो दो लोग थे, तो इनका भी सिलेक्शन हुआ है, इनका सिलेक्शन हुआ एक सौ दस नंबर पर। और मानसी तो खैर गुरुकुल से इनका तो होना ही था। और जो दूसरा नंबर शायद इनका रहा एक सौ चवालीस दशमलव नौ एक, दूसरे तीसरा स्थान जो है डी ट्रिपल एस बी में इनका रहा होगा। तो ये कुछ लोग हैं जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है हमारे साथ। और रीटा देवी जी हैं। मतलब इतना होमवर्क करके भेजते थे ये लोग। आप लोग देख रहे हो ना, घर गृहस्थी चलाने वाले लोग जो हैं अध्यापक बने हुए हैं दिल्ली में। और अभी तो मेरे पास जो और नहीं, उसके बाद जो लोगों ने भेजे तो उस टाइम तक जब रिजल्ट आ गया था, जिन लोगों ने मुझे अपना ज्वाइन करके भेज दिया था उन्हीं की पी पी टी है ये, तो ज़्यादा मेरे पास है भी नहीं अभी और मैटर। लेकिन ये चालीस से पैंतालीस लोगों का सिलेक्शन जो है वो हुआ है। तो ये सिलेक्शन तब होता है, आप लोगों को ये पी पी टी दिखाने का उद्देश्य ये था, ये सिलेक्शन तब होता है जब आप लोग सच में सिलेक्शन चाहते हो। आप आज बहाना नहीं बना पाओगे कि जी घर में बच्चे हैं, मेरी उनतालीस साल एज हो गई है जी, मैं जो हूँ घर में मुझे सास ससुर को भी देखना होता है, पति पत्नी को भी देखना होता है, सब कुछ करना होता है। कोई व्यक्ति पुरुष ये नहीं कह पाएगा कि जी मुझे जो है घर की जिम्मेदारियां भी उठानी पड़ती हैं। ये सब वो जिम्मेदारी उठाने वाले लोग हैं। इनमें एक भी या एक दो कैंडिडेट ऐसे हैं जो जिम्मेदारी नहीं उठा रहे थे परिवार की, ज़्यादातर लोग जिम्मेदारी उठाने वाले हैं। तो सिलेक्शन लेना है तो ये सब बहानों के बाद आप लोग पढ़ने आना मेरे पास। <clears throat> चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ, मैंने आप लोगों को जो थंबनेल भी दिखाया है ना, थंबनेल मेरा यही है कि कहानी आप लोगों को आवेदन से लेकर के सिलेक्शन तक की पूरी कहानी बतानी है। जो जो लोग जुड़े हुए हैं एक बार फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए। वैकेंसी के बारे में तो जानकारी आप लोगों को मिल ही गई है। साढ़े छह सौ पद हैं, जितनी सीट बताई थी उतनी ही सीट है। ये कहा था कि जनवरी के पहले हफ्ते में नोटिफिकेशन आ जाएगा, नोटिफिकेशन जनवरी के पहले हफ्ते में ही आना था, लेकिन एन डी एम सी की पोस्ट दोबारा जुड़ी है, उसके कारण से ये थोड़ा सा डिले हुआ है। आओ चलो आप लोगों के साथ बात करते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, कौन फॉर्म भर सकता है। आप लोग अपने प्रश्न छोड़ दो फटाफट से, जो जो आपके मन में है सारे प्रश्नों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। और प्रश्न को पोस्ट करने से पहले कॉपी करके रख लेना, क्योंकि मुझे ना जब मैं आपका आंसर करूंगा तो पूछूंगा तो दोबारा क्वेश्चन बताना। मुझे लंबा सेशन लेने वाला हूं इस क्लास के लिए, जो है थोड़ा सा जल्दी नहीं करूंगा, आप लोगों को हर पहलू को हर बात को थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। बस आप लोगों को एक काम ये करना है कि एक बार सेशन को जो है वो शेयर करके आ जाओ फटाफट से। पहले पोस्ट के बारे में जानकारी ले लेते हैं कि भाई कितनी कितनी पोस्ट आई हैं। तो पोस्ट तो आप लोगों ने देख भी ली है अभी तक, मैं लेकिन बता देता हूं आप लोगों को फिर से एक बार थोड़ा सा कि हमारी जो संस्कृत की पोस्ट है उन पोस्ट में जो मुझे आंकड़ा दिख रहा है यहाँ पर, थोड़ा सा बड़ा करेंगे पेन को, ये हमारा संस्कृत वाला सेक्शन है, इसका जो पोस्ट कोड है आठ सौ आठ बटे चौबीस है। और डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में मेल कैंडिडेट्स की जो सीट है वो चार सौ सतहत्तर, जैसा कि पहले बताया था। फीमेल कैंडिडेट शायद मुझे एक सौ उनचास या एक सौ इकतालीस कुछ ऐसा ही याद आ रहा है, क्या बताया था। एन डी एम सी की संस्कृत में जो है वो तेरह पोस्ट और जुड़ी हुई हैं। अगर आप लोगों को इनमें आवेदन करने की बात बताऊं तो आवेदन जैसे ही डिटेल नोटिफिकेशन आएगा थोड़ा सा वहां बताऊंगा कि एन डी एम सी एन डी एम सी में कैसे आवेदन करना है। बाकी ये तो पता ही है मेल फीमेल में अलग अलग आवेदन करना होता है। फीमेल की जो सीट है वो थोड़ी सी कम है। एज को लेकर के पूछ रहे हो, पहले बता दे रहा हूं, एज जो है बिना नोटिफिकेशन आए बता दे रहा हूं आप लोगों को, एज चालीस है, यहां लिख देता हूं।
एज जो है वही है जो कहा था। देखो जो जो कहा, जैसे जैसे कहा, हम लोग केवल ये नहीं कि कुछ भी व्यूज के लिए बोला और बका और आ गए। यूट्यूब यूट्यूबर नहीं है हम लोग, हम लोग पढ़ाने वाले हैं, हम लोग अध्यापक हैं, जिम्मेदारी के साथ बात करते हैं आप लोगों के साथ। मुझे बात हुई है मेरी आ, वैसे तो देखो बहुत ऑथेंटिक सब चीज़ें तो उतने उतने आत्मविश्वास से मैं नहीं कह रहा हूँ आप लोगों को, पर हाँ जो मैंने आज सुबह भी बात की है, आ, थोड़ा सा सूत्र तो वही है जहाँ ऑथेंटिक सोर्स है, उन्होंने कहा कि नहीं एज तो वही रहने वाली है। एज आप लोगों की चालीस वर्ष रहेगी फीमेल कैंडिडेट की, और मेल कैंडिडेट की जो एज है वो बत्तीस वर्ष रहेगी। ठीक है, अब आप लोग इन सब झंझटों में अगर अभी भी आप लोगों के मन में प्रश्न है, फिर आप लोग तैयारी की राह में नहीं है। कब से कितनी बार सेशन करके बता दिया है कि भाई तैयारी की राह में आप लोगों को एक बार अपना मन क्लियर कर लेना चाहिए। सिलेक्शन उसी कैंडिडेट का होगा, ये आप लोग लिख लो। सीट कम है, फीमेल कैंडिडेट की सीट ठीक ठाक कम है, लेकिन एक सौ इक्यावन सीट उसके लिए बहुत है जिसको जिसने तैयारी करने की अपना ठानी हुई है। ठीक है, एग्जाम कब तक हो सकता है? एग्जाम आप लोगों का फरवरी आठ मार्च तक तो आवेदन ही करना है। मार्च के बाद जो है अप्रैल का टाइम आप लोगों को वो देंगे, मई में कभी भी संभावना है एग्जाम हो जाएगा आप लोगों का। मतलब मई पंद्रह मई के बाद जो है वो आगे तो ये नहीं कह सकते कि, कि भाई कितना टाइम ले ले डी ट्रिपल एस बी, चीजें किस तरह से चल रही हैं वो जानकारी अभी नहीं है, लेकिन आप लोग ये मान करके चलिए कि पंद्रह मई तक का टाइम आपके पास है। आज पंद्रह जनवरी है और चार महीने का टाइम आप लोगों का जो है पंद्रह मई तक का टाइम आप लोगों के पास है। आ, अभी तो तेरह तारीख हुई है, वैसे ठीक ठाक टाइम है, चार महीने बहुत होते हैं डी ट्रिपल एस बी के लिए। पिछली बार की वैकेंसी में हमने हमने जो सिलेक्शन दिए हैं या जो जिन लोगों ने सिलेक्शन पाया है, ढाई ढाई घंटे क्लास पढ़ते थे वो लोग मेरे साथ। कभी कोई क्लास दो घंटे से कम तो हुई नहीं है। दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे बैठे पढ़ ही रहे हैं जी, कोई आ, वो है ही नहीं, बंधन ही नहीं है कुछ भी ऐसा। तो आप लोगों के पास चार महीने हैं और मैं सेक्शन ए सेक्शन बी का गणित भी आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों को लग रहा होगा कि सिलेक्शन कैसे होगा, आप लोग अपनी अपनी झूठी धारणाएं भी बना करके बैठे होंगे कि मजे आ गए, सेक्शन ए तो हट गया फोर्टी परसेंट। आप लोगों को मैं बता रहा हूं सिलेक्शन जिस तरह से बता रहा हूं उसी तरह से होगा। मैं बहुत आत्मविश्वास से भरा हुआ हूं इसको लेकर के। इस डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी को तो हम लोग जो है ना बहुत बारीकी से मैं देख करके आया हूं और यहाँ के प्रश्नों तक पता है कि किस तरह के प्रश्न आते हैं, ये प्रश्न आते हैं, ये तैयारी का रास्ता है। बस कमी अगर कहीं है तो वो है कि विद्यार्थियों का डेडिकेशन, जितना डेडिकेशन से जो व्यक्ति जो है वो फॉलो करेगा, जो व्यक्ति सच में पढ़ना चाहता होगा। अगर आप लोग ये चाहते हैं कि रिजल्ट के लिए पढ़ रहे हो तो आप लोगों को मैं आज बता दे रहा हूं, आप पढ़ नहीं पाओगे। जो व्यक्ति सच में सीखने की दृष्टि से आएगा, सच में पढ़ने की दृष्टि से आएगा, वो अध्यापक बन के जाएगा दो हज़ार चौबीस में, निश्चित अध्यापक बन के आएगा। आज से रोना शुरू कर देंगे कुछ विद्यार्थी के जी टाइम कम है, जबकि एक साल से मैं बता दूं मैंने चार बैच अब तक पढ़ा करके पूरे निकाल भी दिए हैं, जिनकी तैयारी है, जिनकी तैयारी करके उन्होंने फिर दोबारा छोड़ भी दी है, अब दोबारा से तैयारी करेंगे वो लोग। तो खैर अब मैं आप लोगों को बता रही हूँ चार महीने पर्याप्त हैं।
ठीक है, चलो वैकेंसी पर बात करते हैं, पूरा पूरा एलिजिबिलिटी पर बात कर लेते हैं। एलिजिबिलिटी के लिए मैं आप लोगों को ये नोटिफिकेशन खोल के दिखा रहा हूँ। ये नोटिफिकेशन है पुराने वाला। इस पुराने वाले नोटिफिकेशन को अगर मैं देखूं, सेक्शन ए सेक्शन बी का सिलेबस आप लोगों को अलग अलग है ही। सिलेबस तो वैसे मैं पहले भी बता चुका हूं, पर अभी भी बताएंगे। संस्कृत वाली जो हमारी वैकेंसी है उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, वही एलिजिबिलिटी रहनी है, एलिजिबिलिटी तो चेंज नहीं होनी है कुछ भी। संस्कृत के लिए आप लोगों को ये लिखा हुआ है, ग्रेजुएशन जो आप लोगों का है उसमें कितने अंक चाहिए, तो ग्रेजुएशन में आपको पैंतालीस प्रतिशत अंक चाहिए, ये इन्होंने यहाँ पर लिखा है। ग्रेजुएशन में बी ए में जो है आपने, अब कोई भी बी ए की हो, शास्त्री किया हुआ हो, या फिर आप लोगों ने जनरल कोई बी ए करते हुए संस्कृत को तीन वर्ष पढ़ा हो, तीन वर्ष तो छोड़ो दो वर्ष भी पढ़ा हो तो भी आवेदन कर पाओगे आप इसमें। को संस्कृत विषय जो है आपने दो वर्ष पढ़ा है तो भी इसमें आप लोग आवेदन कर पाओगे। इन्होंने लिखा हुआ है देखो, B A in one of the modern Indian language concerned for और B A with M I L concerned as one of the elective subject from a recognized university having forty-five marks in aggregate with one additional language or one school subject at degree level। देखो एक अभी प्रश्न आया था, उनका प्रश्न मुझे आ, आ, आप लोगों के लिए अच्छा हो जाएगा। जैसे उन्होंने मुझे प्रश्न, मैं आपके यहाँ प्रश्न भी साथ साथ लिखता चलता हूँ। आप लोगों ने अगर बी ए अपना जो है या फिर ग्रेजुएशन जो जो भी आप लोगों की डिग्री का नाम है, जैसे मेरी डिग्री का नाम जो है विद्यालंकार है, कोई शास्त्री वाला है, तो यहाँ जो है आप लोगों को बी ए में चालीस परसेंट मार्क्स चाहिए आप लोगों को, और संस्कृत आप लोगों ने अगर दो वर्ष भी पढ़ा है तो भी आप लोग जो है दो वर्ष आप लोगों ने पढ़ा है ग्रेजुएशन में तो भी आप जो है वो अर्ह हैं, योग्य हैं। एक प्रश्न मुझे पूछा किसी ने कि जी इसमें ना हिंदी चाहिए आप लोगों को, जो एक नीचे एलिजिबिलिटी दी, चलो क्रम से ही चलते हैं, क्रम देख लेते हैं पहले, तो इन्होंने दूसरा क्या दिया, ठीक है। इसके बाद आप लोगों का वो होना चाहिए टीचिंग में डिग्री या फिर डिप्लोमा, मतलब यहाँ बी एड होना चाहिए आप लोगों का, तो ये बी एड होना चाहिए। नॉलेज ऑफ हिंदी कहा है इन्होंने, तो मैं आप लोगों को यही लिख देता हूं कि हिंदी से के साथ आप लोगों को बी एड आप लोगों का होना चाहिए। लेकिन नॉलेज ऑफ हिंदी जो कहा है वो कहा है कि एसेंशियल जो है वो हिंदी की नॉलेज आप लोगों के लिए है, और इसको डिटेल में इन्होंने बताया, if a candidate has studied Hindi at as a subject up to eighth class और in any class above eighth level he may be considered as having knowledge of Hindi. मतलब आप लोगों को जो हिंदी की जानकारी है वो ये जरूरी नहीं है कि आप लोगों को संस्कृत ग्रेजुएशन में ही हिंदी पढ़ा हो आप लोगों ने, आप जैसे कोई व्यक्ति अभी बंगाल से मुझे मैसेज किया उन्होंने कि सर मैंने हिंदी जो है वो कभी नहीं पढ़ी, लेकिन बीएड ग्रेजुएशन में जो है वो एक बार या शायद बीएड में जो है हिंदी मेरे एक मार्कशीट में लिखा हुआ है, तो भी आप लोग एलिजिबल हैं। या फिर आप लोगों ने कोई व्यक्ति तमिलनाडु से फॉर्म भरेगा, उसने थ्रू आउट उसकी पढ़ाई जो है वो तमिल में हुई है, पर एट्थ क्लास में अगर उसने कहीं भी पढ़ी हुई है, एट्थ क्लास की जो है वो स्कूल जहां आप लोग पढ़े हुए हों वहां से भी वो लिख के दे सकते हैं। वो लिख के दे देंगे तो भी चल जाएगा कि फल ये ये कैंडिडेट हमारे यहाँ से आठवीं क्लास में पढ़ा था और हिंदी इनका एक सब्जेक्ट रहा है, तो भी काम चल जाएगा। तो यहाँ आप लोग हिंदी का जो है वो दिखा करके इससे काम हो जाएगा आप लोगों का। और कुछ पूछना है तो फटाफट से इसका एलिजिबिलिटी को लेकर के पूछ लो। एलिजिबिलिटी की बात मैंने आप लोगों को बताई दी है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर के यहाँ कुछ ऐसा हमारे साथ झमेला है नहीं। तो ये हो गया आपको। Should have qualified C TET from C B S E, C TET वो भी पेपर टू, यहाँ जो है वो इन्होंने बताया हुआ है कि सीटेट का जो पेपर टू होता है वो आप लोगों का क्वालिफाई होना चाहिए। बस ये तो आप लोगों की एलिजिबिलिटी हो गई है, ठीक है। और इसके आवेदन के लिए अब आप लोगों को थोड़ी सी सिलेक्शन वाली बात बता देता हूं। कुछ चीजें आज मुझे डिस्कस करते हुए थोड़ा सा ये भी ध्यान रखना पड़ेगा। एज मैंने बताई दी है, एज आप लोगों को जो है वो बत्तीस और फीमेल के लिए चालीस वर्ष जो है, हो सकता है बयालीस भी हो जाए अभी, लेकिन चालीस तो है ही, ठीक है। हो सकता है बयालीस भी हो जाए क्योंकि नोटिफिकेशन डिटेल में आता है, वो क्या कहते हैं अभी बात करेंगे हम लोग इस पर, तो मैं आप लोगों को ये बता दे रहा हूं। और एक बात सुन लो, ई डब्ल्यू एस पूरे भारत में किसी भी राज्य का बना हुआ है, आवेदन कर सकता है। जनरल कैंडिडेट जो है वो बाकी बाहर के सब लोग जो है, कोई कहीं का ओ बी सी है, कहीं का एस सी है, सब यहाँ जो है वो जनरल में काउंट होंगे, तो वो भी वो होगा यहाँ पर। दूसरी बात आप लोगों को यहाँ एक चीज और ध्यान रखनी है कि आवेदन करते टाइम और क्या प्रश्न है आपका, सीटेट ओ बी सी से पास है मेरा, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? तो दिल्ली के बाहर के आप यहाँ तो जनरल में काउंट होंगे भाई, नहीं कर पाओगे, ठीक है। बी टी सी वाले बाहर भर सकते हैं क्या? भाई नहीं, बी टी सी वाले क्यों भर पाएंगे, क्योंकि यहाँ बी एड चाहिए, डिग्री चाहिए ना। बी टी सी वाला तो बी टी सी वाला तो है ही प्राइमरी के लिए। तो ये कोई आप लोगों को अब कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है। दो पेपर आप लोगों के होने हैं, मतलब एक ही पेपर होना है आपका, और उसमें एग्जाम पैटर्न यहाँ दिया हुआ है। देखो सेक्शन ए और सेक्शन बी जो है इस तरह से आप लोगों का वो होगा। आ, पूरे भारत से कोई भी आवेदन करेगा लेकिन जनरल में काउंट होगा। दिल्ली वाले ही केवल O B C S C S T में जो होंगे वो केवल दिल्ली का दर्जा जिनके पास होगा वो होगा।
सिलेबस आप लोगों को सेक्शन बी का जो है वो मैं बताऊंगा। सेक्शन ए का सिलेबस आप लोगों को ये जनरल अवेयरनेस है, central general intelligence and reasoning ability है। इसी के साथ आप लोगों को मैथ्स है बीस नंबर का, बीस नंबर की हिंदी है, बीस नंबर का अंग्रेजी है। ये सामान्य पाठ्यक्रम ही होता है। तो इसमें से इसके आधार पर आप लोगों को जो है वो इसमें सौ नंबर का पेपर ये है और सौ नंबर का पेपर आप लोगों का दूसरा होगा, ठीक है। और यहां से नेगेटिव मार्किंग होती ही है। और पूछो क्या प्रश्न है, फिर सीधा सीधा उस पर आते हैं। चलो अब आते हैं हम लोग आप लोगों को बताते हैं सेक्शन ए सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम ये बताओ जो डी ट्रिपल एस बी बताता है, डी ट्रिपल एस बी कहता है, वो सुनना चाहते हो या जिस पर सिलेक्शन होना है वो सुनना है? बताओ शीघ्रता से। बिना सी टेट वाले नहीं भर सकते क्या? नहीं, बिना सी टेट वाले नहीं भर सकते। यहां जो भी क्वालिफिकेशन चाहिए वो पूरी चाहिए, अपीयरिंग वाला कतई आवेदन नहीं कर पाएगा। पेपर वन की तैयारी कैसे करूं आप बताइए। मैं यही सब बताने के लिए आया हूं। देखो अब आप लोगों को मैं सिलेबस वो बता रहा हूं जिस पर सिलेक्शन होना है। सेक्शन ए जो है, सेक्शन ए में चालीस प्रतिशत का जो क्राइटेरिया था वो अब नहीं रहा, बहुत बार बता चुके हैं, इस पर जो है अब नहीं रहा। लेकिन सेक्शन बी में कम से कम चालीस प्रतिशत अंक, मतलब संस्कृत में आप लोगों को चालीस प्रतिशत अंक लाना ही होगा। तो यहां सेक्शन बी में जो है इसमें चालीस प्रतिशत चाहिए, इधर नहीं चाहिए। तो बहुत सारे बच्चे इस बात से खुश हो रहे हैं कि अब तो झंझट ही खत्म हो गया, हमें तो जो है सेक्शन ए में चालीस प्रतिशत की अनिवार्यता नहीं है, तो सेक्शन बी नहीं, सेक्शन ए पढ़ना ही नहीं है, सेक्शन बी जो है इसको ठीक से कर लेंगे तो हो जाएगा। जिस पर सिलेक्शन होना है उसका आंकड़ा बता देता हूं आप लोगों को। सेक्शन ए में सिलेक्शन के लिए साठ अंक लाना पड़ेगा, चालीस प्रतिशत छोड़ो साठ प्रतिशत अंक लाने पड़ेंगे। सेक्शन बी में सिलेक्शन के लिए जो है वो नब्बे नंबर लाने पड़ेंगे या अस्सी से ऊपर नंबर लाने पड़ेंगे, तब मान करके चलो सिलेक्शन की संभावना है। अगर आप लोग कंफर्म सिलेक्शन चाहते हो, इधर आप लोग जो है वो साठ अंक लाने पड़ेंगे, इधर बढ़ा लो फिर आप, अगर आप यहां नब्बे ला सकते हो, बल्कि पूरे ही सौ ला सकते हो, तो इधर आप लोग जो है वो कर लो, उतना कम कर लो। लेकिन फीमेल कैंडिडेट के लिए तो ये आंकड़ा नब्बे कर देता हूं मैं, क्योंकि एक सौ पचास सीट है और तैयारी किए हुए लोग भरे बैठे हैं, बिल्कुल तैयारी करके भरे बैठे का मतलब ये है कि आप लोगों को यहाँ फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है वो नब्बे अंक लाने पड़ेंगे और इधर साठ अंक की तैयारी करनी पड़ेगी।
अन्य राज्यों का ई डब्ल्यू एस मान्य होगा। कैलाशनाथ जी, आप किसी भी राज्य से हैं, वहां ई डब्ल्यू एस बना हुआ है, ई डब्ल्यू एस में आवेदन कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि बहुत ज्यादा अंतर नहीं आएगा मेरिट में, जो यहाँ मेरिट जो जाएगी वो एक दो एक दो दो तीन नंबर कम जाती है, बस ज्यादा फर्क नहीं आता है। फाइनल ईयर वाला कोई अप्लाई नहीं कर सकता, यहाँ सिलेक्शन, यहाँ आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो पूरी ही होनी चाहिए। ठीक है, ये तो हो गया आप लोगों का पाठ्यक्रम। बताता हूँ संस्कृत को क्या क्या आ, मैंने ये दिन ना, जिस दिन ये अपनी क्लास शुरू की थी, इंट्रोडक्शन क्लास देखना आप लोग, दो बजे वाली क्लास जिस दिन शुरू की थी वहां आप लोगों को मैंने बताया था कि भाई आ, वो कर लो, क्या क्या कैसे कैसे करना है, सब कुछ मैंने बताया था आप लोगों को उस दिन के लिए। अच्छा, एक चीज और बता देता हूं यहां से अभी आप लोगों को कि ये जो आप लोगों को क्वालिफिकेशन आपने आपके पास ना, जहां से आप लोगों ने बी एड किया है वो एन सी टी ई के द्वारा अप्रूव्ड है या नहीं है, इसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सर्टिफिकेट कहाँ मिलेगा आप लोगों को? जहां से आपने बी एड किया है उस कॉलेज में चले जाओ। जो गवर्नमेंट किसी संस्थान से किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो तो अप्रूव्ड है ही, उसमें तो वो नहीं पूछते ज्यादा कुछ भी उन। और जो लेकिन जो प्राइवेट, ज्यादातर बी एड जो है ना लोग कहीं से भी कर लेते हैं, प्राइवेट किसी इंस्टीट्यूट से कर लेते हैं, वो कॉलेज जो है एन सी टी ई के द्वारा उनके पास लेटर जाता है। तो जिस वर्ष आपने बी एड किया हुआ है उस वर्ष का लेटर जो है आपको उनके कॉलेज में जाओ, वो कॉलेज वाले तुम्हें उपलब्ध करा देंगे। ठीक है, तो उनसे अगर आप लोग ये मांग लोगे तो आपका वो दे देंगे आपको। बाकी का आप लोगों को जो है आ, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए इस पर अलग से वीडियो पहले भी पड़ी हुई है, नई वीडियो भी बना देंगे आप लोगों को, उसकी टेंशन नहीं है। अब मैं आप लोगों को सीधा सीधा सा सिलेबस बता देता हूं जो आप लोगों को पढ़ना शुरू करना है, और सिलेक्शन के लिए जो है उतने नंबर लाने ही पड़ेंगे, तभी आप लोग मान करके चलना। D triple S B updated syllabus मैंने बनाया था। अपडेटेड सिलेबस का मतलब ये है जो दो हज़ार इक्कीस की वैकेंसी आई थी उसके आधार पर सामान्य चीजें जो हैं वो संस्कृत साहित्य का इतिहास आप लोगों को पढ़ना है। कई बार खूब चर्चा हमारी हो चुकी है, वही सिलेबस है, सिलेबस में कुछ बदलाव नया नहीं है, ऐसा अपडेटेड हमने थोड़ी सी चीजें की हैं वो बताता हूं आप लोगों को। ये कुछ पुस्तकें हैं जो आप लोगों को पढ़नी है। मेघदूत पढ़ना है, किरातार्जुनियम पढ़ना है प्रथम सर्ग, मेघदूत तो पूरा ही पढ़ना है, और रघुवंश का प्रथम सर्ग पढ़ना है, शिवराज विजयम को ठीक से पढ़ना है, प्रथम निश्वास, कादम्बरी को ठीक से पढ़ना है, शुकनासोपदेश को, मूल पंक्तियां यहाँ आप लोगों को आनी ही चाहिए ठीक से। इसके बाद आप लोगों को और बता रहे हैं कि अभिज्ञान शाकुंतलम आप लोगों को पढ़ना है। अभिज्ञान शाकुंतलम का चौथा अंक लगा हुआ है, उत्तरामचरितम का तीसरा अंक लगा हुआ है, प्रतिमा नाटकम का तीसरा अंक लगा हुआ है। कवियों के बारे में सामान्य जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। पंचतंत्र का कथामुखम शुरू का है, हितोपदेश का कथामुखम है, नीति शतकम संपूर्ण लगा हुआ है। तो पुस्तकें देखोगे अगर आप लोग तो पांच पुस्तकें ये हैं, चार पुस्तकें, तीन पुस्तकें ये हैं, पांच और तीन आठ, नौवीं पुस्तक जो है वो नीति शतकम है, दो मूल पुस्तकें पढ़ने की ये हैं, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह पुस्तकें ये हुई। और मूल पुस्तकों में अगर आप लोग देखोगे श्रीमद् भगवत गीता, बारह पुस्तकें हैं जिनको आप लोगों को ठीक से पढ़ना पड़ेगा।
इसके बाद आप लोगों को आ, आ, यहाँ से काव्य वाले प्रकरण से काव्य का सामान्य लक्षण प्रयोजन क्या क्या माना है, विशेष रूप से मम्मट ने क्या कहा है, साहित्य दर्पण में क्या कहा गया है, वो रससूत्र को लेकर के भरत का जो रससूत्र है उसमें विभाव का क्या मतलब है, अनुभाव का क्या मतलब है, संचारी भाव का क्या मतलब है, ये पता होना चाहिए। और इनके इसको लेकर के किसका उत्पत्तिवाद है, किसका अनुमितिवाद है, ये प्रश्न बनते हैं और वो उनकी भी क्या व्याख्या है विशेष रूप से। जब पढ़ाई करोगे ना, देखो क्या होता है, जैसे पिछली वाली वैकेंसी थी, पिछले वाली वैकेंसी इसको, इसको कंपेयर मत करना, मैं आप लोगों को पहले बता दे रहा हूँ। पिछले वाली वैकेंसी में और इस वैकेंसी में जमीन आसमान का अंतर है। वहां दो हज़ार सीट थी, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए बारह सौ सीट थी, यहाँ डेढ़ सौ सीट है, डेढ़ सौ भी नहीं है। दूसरी बात आप लोगों को बता देता हूं कि वहां जनरल सेक्शन में जो है वो चालीस प्रतिशत का अनिवार्य था। तो जिन लोगों ने संस्कृत में सौ में से अट्ठानवे नंबर लिए हैं और संस्कृत में जनरल सेक्शन में फेल हो गए, मेरे बैच से ना बहुत सारे लोग ऐसे फेल हुए हैं जिनके चालीस में चालीस नहीं आए, उनतालीस दशमलव सात पांच, एक कैंडिडेट के उनतालीस दशमलव सात पांच नंबर हैं, एक कैंडिडेट के उनतालीस दशमलव दो पांच नंबर हैं, मतलब उनतालीस नंबर पर ही पॉइंट टू फाइव और पॉइंट सेवन फाइव नंबर से दो कैंडिडेट मेरे बैच में रह गए हैं जनरल सेक्शन ठीक ना होने के कारण से। लेकिन इस बार क्या होगा, जनरल सेक्शन का क्राइटेरिया हट गया, इसीलिए पिछली बार की मेरिट जो है वो कम गई थी, लेकिन इस बार की मेरिट तो अच्छी जाएगी। आप लोगों को एक सौ चालीस नंबर, एक सौ चालीस और एक सौ पचास नंबर से ऊपर की तैयारी कंफर्म होनी चाहिए। पेपर वन पे ठीक ठाक से मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाकर के आप लोगों का सिलेक्शन होगा। इंटरव्यू नहीं है, केवल केवल रिटन एग्जाम है, डायरेक्ट भर्ती का मतलब यही है, ठीक है। कुछ अलंकारों के नाम आप लोगों को, यूपी टीजीटी की तैयारी इसको पढ़ करके काफी हो जाती है, पूरी ही तैयारी हो जाएगी। यूपी टीजीटी से थोड़ा सा अब ज्यादा सिलेबस है। यूपी टीजीटी में जैसे कि यहाँ जो है वो आ, आ, पंचतंत्र हितोपदेश वहां नहीं है, यहाँ है। वहां प्रतिमा नाटकम नहीं है, यहाँ है। वहां आप लोगों को जो है आ, ये देखने को नहीं मिलता, बाकी तो है। यहाँ यहाँ अलग से अलंकार जो है वो वहां भी है, यहाँ भी है, छंद यहाँ भी है, वहां भी है। और आप लोगों को आस्तिक नास्तिक दर्शनों का परिचय वहां नहीं है, यहाँ है। लेकिन वहां श्रीमद् भगवद गीता यूपी में भी है, यहाँ भी है। पूरे भारत में आप लोगों को कहीं भी टीजीटी का एग्जाम देना है, इसकी तैयारी ठीक से कर लो, आप लोगों का जो है वो सिलेक्शन निश्चित है कहीं भी, ठीक है। संज्ञा प्रकरण लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार पूछा जाता है, संधि है, समास है। आजकल हम पढ़ ही रहे हैं संधि को, ठीक से पढ़ रहे हैं, लंबी चौड़ी क्लास होती है हमारी, खूब विस्तार से क्लास होती है। कारक विभक्ति आप लोगों को मुख्य सूत्र है। वैसे तो आ, मैं तो कारक को पढ़ाता हूं सिद्धांत कौमुदी के अनुसार, हालांकि लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार पढ़ोगे तो भी काम चल जाएगा, लेकिन मैं तो सिद्धांत कौमुदी के मुख्य सूत्रों को पढ़ाता हूं।
प्रत्यय जो है वो ठीक से पढ़ना होगा, प्रत्यय का जो रूप। इस बार का पेपर भी थोड़ा सा कठिन बनेगा, मैं आप लोगों को ये बात जानकारी दे दे रहा हूँ। पहले की तरह से सरल पेपर नहीं आएगा, पहले अलग कहानी थी, इस बार की कुछ परिस्थितियां बदली हैं, तो इसलिए। सामान्य जानकारी, उपसर्ग, अव्यय, संख्या है, शब्दरूप, धातु रूप है। शब्दरूप धातु रूप तो आप लोगों को जो है ना इतने रटे हुए होंगे तभी जाके याद कर पाओगे आप लोग जो है। एज कितनी है बताया तो भाई शिव जी आप कहाँ हो। भाषा विज्ञान से कुछ सामान्य परिवर्तन पूछा जाता है, भाषा की उत्पत्ति के सिद्धांत क्या हैं, उसका विकास कैसे हुआ, ध्वनि परिवर्तन कैसे होता है, अर्थ परिवर्तन कैसे होता है, कुछ उदाहरण इसके पूछे जाते हैं। यहाँ वैदिक साहित्य अलग से है, यूपी टीजीटी में वैदिक साहित्य नहीं है, यहाँ दिया हुआ है आप लोगों को कौन सा ब्राह्मण, कौन सा अरण्य, कौन सा उपनिषद, उसके साथ किसके साथ क्या जुड़ा हुआ है, वेदांगों को क्या संज्ञाएं दी जाती हैं, वेदांगों का सामान्य परिचय पूछा जाता है। उपनिषद के मूल पाठ से प्रश्न बनते हैं। ईशोपनिषद, तैत्तिरीयोपनिषद तो पढ़ना ही पड़ेगा, इनसे दोनों से प्रश्न बन जाते हैं। बाकी सामान्य परिचय भी उपनिषदों का कुछ पूछा जाता है। रामायण महाभारत का सामान्य परिचय कहने को है, लेकिन उनके अंदर की सारी जानकारियां होनी चाहिए आप लोगों को। अरे भाई इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूँ, सिलेक्शन का रास्ता बता रहा हूँ आप लोगों को। लाइव इतने लोग हैं, एक बार शेयर करके आ जाओ फटाफट से, और लाइक वाइक वाला आंकड़ा जो है थोड़ा सा देख लो। आप लोग लाइक भी नहीं कर रहे हो क्लास को, मैं थोड़ा सा नहीं कहता आप लोगों को, इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप लाइक भी नहीं करोगे क्लास को। पुराणों से सामान्य प्रश्न ये बनते हैं कि भाई कौन से पुराण में क्या वर्णन है, क्या उसमें आया हुआ है। पहले ना दो हज़ार चौदह वाला जो पेपर हुआ था उसमें वृक्षायुर्वेद का अध्ययन, भारत का भूगोल से कुछ प्रश्न थे। मुझे नहीं लगता इस बार प्रश्न बनेंगे, क्योंकि इससे पहली वाली वैकेंसी में नहीं था, तो इस वाले में भी ये भारत के भूगोल से प्रश्न नहीं बनने चाहिए। बस ये अपडेट हुआ है मुझे जो लगता है, और कुछ ऐसा अपडेशन जो है वो नहीं है। क्या क्या पढ़ोगे, किस तरह से पढ़ोगे, तो वो सब बातें बताई हुई हैं कई बार आप लोगों को। जो भी महाकाव्य पढ़ोगे, जो भी नाटक पढ़ोगे, उन सबका मंगलाचरण आपको याद होना चाहिए। तैयारी कर रहे हो ना आप लोग, तैयारी करने का मैं बहुत सटीक तरीका बताऊंगा आप लोगों को अभी। देखो कि थोड़ा सा याद करने पर जो है ना, थोड़ा सा इस बुद्धि पर, बुद्धि से मेहनत कराओ, ऐसे हल्के फुल्के में जो है वो नहीं चलो। चीजों को अभी से याद करना शुरू करो, जो भी पढ़ो साथ साथ याद कर लो आप लोग उसको, नहीं तो नहीं कर पाओगे। महाकाव्य जो पढ़ोगे आप लोग, आपने रघुवंश पढ़ना शुरू किया, पंक्ति पढ़ी और पंक्ति पढ़ के ही जो है तुरंत उसका आप लोगों को पढ़ाई शुरू, वो उसका याद होना चाहिए, ठीक है। और जो है आप लोगों को कवियों कवियों का सामान्य परिचय, उनकी क्या क्या रचनाएं हैं, उपाधियां क्या हैं, उन रचनाओं में भी नायक नायिकाएं क्या हैं। जैसे आप लोगों को यहाँ लगा हुआ तो अभिज्ञान शाकुंतलम है, लेकिन कालिदास ने जो है विक्रमोर्वशीयम, उसके बारे में जानकारी, किस तरह की विधा है, नायक कौन है, नायिका कौन है, क्योंकि वो संस्कृत साहित्य के इतिहास का भाग है, इसलिए। तो जिन कवियों को यहाँ मैंने बताया है, अंबिका दत्त व्यास हैं, उन्होंने बिहारी बिहार नाम की पुस्तक भी लिखी है, तो वो भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसका मतलब यही है, पढ़ाई करो, इस तरह से करो। क्या उपाधियां दी, किसने दी उपाधि, कालिदास को जो है वो काली आ, आ, कवि कुलगुरु क्यों कहा जाता है, कालिदास को जो है दीपशिखा उपाधि क्यों दी गई है, वो कौन सा श्लोक है जिसके कारण दीपशिखा उपाधि दी गई है। ये आप लोग जो है इस तरह से पढ़ोगे तो ही सिलेक्शन के लिए आप लोग इसमें कह सकते हो कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा।
अलंकारों को जो है, जब सूक्तियां हैं, जो भी सूक्तियां आई हुई है उनको लिख लिख करके याद कर लो, उनमें आए हुए प्रत्येक शब्द का अर्थ क्या है, अलंकार कौन सा है, ये आप लोगों को सूक्ति वाले श्लोक में तो हर शब्द में अलंकार जो है वो आप लोगों को पता होना चाहिए। और सर्ग जो है वो प्रत्येक सर्ग में, जैसे आप लोग वो पढ़ोगे उत्तरामचरितम पढ़ोगे तो कितने श्लोक हैं, अभिज्ञान शाकुंतलम पढ़ोगे कितने श्लोक हैं चौथे अंक में, आप लोग रघुवंश पढ़ोगे तो पहले सर्ग में कितने श्लोक हैं, उनमें कौन कौन से श्लोक में क्या क्या सूक्तियां हैं, उनमें कौन सा छंद है, लास्ट वाले श्लोक में कौन सा छंद है, अंतिम श्लोक क्या विशेष कह रहा है, उससे अगला अंक क्या है। बल्कि ये भी जानकारी होनी चाहिए कि आप लोगों को रघुवंश पढ़ रहे हो तो प्रथम सर्ग का नाम क्या है, दूसरे सर्ग की कथा वस्तु क्या है, पूरे रघुवंश की कथा वस्तु क्या है। इतना इस तरह से पढ़ोगे तो आप लोगों को जब मेरिट ज्यादा होती है ना तो इस तरह से जो है वो हो पाता है। कहाँ प्रवेशक का प्रयोग है नाटकों में, कहाँ विष्कम्भक का प्रयोग किया गया है, ये कथा वस्तु कहाँ से ली गई है और जहां से ली गई है उसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए आप लोगों को। अभिज्ञान शाकुंतलम की कहानी महाभारत से ली गई है, आदि पर्व से ली गई है, वो पता होना चाहिए आप लोगों को ठीक से। कादम्बरी है, शुकनासोपदेश पढ़ रहे हो, शुकनासोपदेश की कहानी कादम्बरी में कहाँ से ली गई है, बृहत कथा, बृहत कथा किसने लिखी, उसके बारे में सामान्य जानकारी, क्योंकि वो इतिहास का पक्ष है, संस्कृत साहित्य के इतिहास का पक्ष है, इसलिए वो वाला। तो इनका आकर जो भी ग्रंथ है जहां से ली गई है उनको ठीक से पढ़ो। नायक कौन है, विलेन कौन है, नायिका किस तरह की है, विदूषक कौन है, आप लोगों को कौन सा नाटक विदूषक रहित है, कौन सा विदूषक सहित है, विदूषक का नाम क्या है, पात्रों के नाम क्या है, कौन सी पंक्ति किसने कही है, ये आंख खोल करके दृष्टि रख करके पढ़ेंगे तो सिलेक्शन जो है क्यों नहीं होगा। तो बहुत गणित आसान है ये वाला, लेकिन ये क्या है ना, मेहनत, परिश्रम, एकमात्र रास्ता वो है परिश्रम। फिर आप लोगों को कंचुकी इत्यादि कौन है, इन सबका पात्रों का विशेष ज्ञान होना चाहिए। पाठ्य पुस्तक का नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। किरातार्जुनियम है, किरातार्जुनियम में जो है वो ईय आया है, कौन सा प्रत्यय है किरातार्जुनियम जो है। अभिज्ञान शाकुंतलम को अभिज्ञान शाकुंतलम क्यों कहते हैं? किरातार्जुनियम में जो किरात कौन है, अर्जुन कौन है, और किरातार्जुनियम शब्द कैसे बन गया, कौन सा प्रत्यय हुआ। तो किरातश्च अर्जुनश्च किरातार्जुनो हो जाएगा, उससे छह प्रत्यय होकर के किरातार्जुनियम बना। इतने दृष्टि से जब आप लोग पढ़ोगे फिर आप लोग अपने एक सौ उनसठ छोड़ो, सौ सीट भी हो, पचास सीट भी हो, इतना परिश्रम सुनने में आसान लगता है, इतना परिश्रम करने में कठिन होता है। जो व्यक्ति परिश्रम को झेल जाएगा, इन चार महीने जो साधना कर लेगा, चार महीने बाद अस्सी हजार रुपए की सैलरी पहले दिन की बनेगी उसकी। तो आप लोग अपना देख लो, अगर आप लोग अपना इस तरह से वो परिश्रम कर सकते हो तो ये वैकेंसी आप लोगों के लिए है। आप लोग फटाफट से पूछो क्या प्रश्न पूछना है। पेपर वन का जो पेपर सिलेबस पूछ रहा था कोई मुझे, पेपर वन का सिलेबस मैंने बता दिया भाई, इससे ज्यादा क्या बताऊं, और ये लिखा हुआ है इतना तो मुझे तो ऐसा तो है नहीं कि मुझे पता हो गया पेपर में प्रश्न बनते हैं। पेपर में प्रश्न जो है कहाँ से बनते हैं, चलो ये भी बता देता हूँ आप लोगों को। आप लोग ना गूगल पर जाओ, तैयारी करने का तरीका बता रहा हूँ आप लोगों को। देखो सही तरीका जो है वो ये है, और आप लोग कहीं से भी तैयारी करो, कुछ भी तैयारी करो, लेकिन क्या है ना, तैयारी आंख खोल के करना। डी ट्रिपल एस बी को syllabus D triple S B previous year question paper लिखो, previous year question paper type करोगे, ये वेबसाइट खुल जाएगी, ये डी ट्रिपल एस बी की ही वेबसाइट खुल जाएगी। इस पर क्लिक करोगे आप लोग, क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग जो है सारे के सारे प्रीवियस ईयर पेपर ही पड़े हुए हैं। जैसे आप लोगों का इंग्लिश का फीमेल का पेपर हुआ था तीस जून को, क्लिक करोगे आप लोग जो क्वेश्चन बैंक ऑनलाइन एग्जाम दो हज़ार अट्ठारह, ये भी लिखा हुआ है, क्वेश्चन बैंक ऑनलाइन दो हज़ार इक्कीस जैसे लिखा हुआ है। तो यहाँ से किसी भी पेपर पर क्लिक करोगे वो पेपर खुल के आ जाएगा आप लोगों के सामने। थोड़ा सा वेबसाइट ज़्यादा आजकल लोड मान रही है इसलिए, क्योंकि अभी वैकेंसी आ गई है इसलिए। तो ये हो गया है भाई। एक तो इसमें मैं आप लोगों के लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक डलवा देता हूँ। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओगे, वहाँ जा कर के आप लोग मुझे आ, कुछ भी प्रश्न होगा वो पूछ लेना आप लोग फटाफट से। मैं तैयारी कराता हूँ ठीक से, पढ़ने वालों के लिए जो है वो आ, मेरे पास पूरा सब कुछ सामग्री है, पर परिश्रम मैं ठीक कराता हूँ। अगर आप लोग थोड़ा सा परिश्रम से बचते हैं, क्योंकि परिश्रम से बचने वाले का जो है वो सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो वो व्यक्ति जो मेरे साथ वो जुड़ना जो व्यक्ति परिश्रम कर सकता है, आ, क्लिक करोगे ये एग्जाम पेपर खुल जाएगा। एग्जाम पेपर खुल जाएगा तो आप लोगों को दिखा आएगा कौन सा एग्जाम है। ये तो हालांकि हालांकि फायर ऑपरेटर का है, लेकिन वो फायर ऑपरेटर का नहीं, आप लोगों को यहाँ डी ट्रिपल एस बी का टी जी टी का एग्जाम जैसे दिख जाएगा पाँच नंबर। जैसे पी जी टी पंजाबी का पेपर हुआ है, ये पी जी टी के पेपर पड़े हुए हैं, पी जी टी संस्कृत का हुआ है दो हज़ार इक्कीस में, टी जी टी के जो पेपर हुए हैं वो दिख जाएंगे आप लोगों को यहाँ, ये जूनियर असिस्टेंट के पेपर पड़े हुए हैं, ठीक है। इस तरह से T G T special education teacher का पेपर हुआ है, टी जी टी कंप्यूटर science का हुआ है, क्लिक करोगे पेपर वन दिख जाएगा। पेपर वन कैसा आता है यहाँ से देखो जा करके, ये क्वेश्चन लिए हुए हैं, इन क्वेश्चन को सोल्व कर लो आप लोग। एक तो ये तरीका है तैयारी करने के, दो तरीके। एक तरीका तो ये आप अपने आप से अपना रास्ता बनाओ, उस पर अपने आप से मेहनत करो, या फिर आप लोगों को अगर मेंटोर की जरूरत है, आप लोगों को ऐसा चाहिए कि कोई व्यक्ति जो है आपकी सहायता कर दे, तो उसके लिए जो है बैचेस भी हैं। फिर आप लोग कहीं से भी जो है टेलीग्राम चैनल में डल डलवा देता हूँ उसको, आप लोग जो है वो अभी एक टेलीग्राम चैनल का लिंक आएगा यहाँ, उसमें ज्वाइन कर लेना। अब मैं बताता हूँ आप लोगों को, आज आप लोगों के लिए अच्छी बात यह है, जिस दिन डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी आई है उसी दिन हमारे यहाँ डबल वैलिडिटी ऑफर भी है, क्योंकि अभी आप लोगों को आ, संस्कृति हमारी जो है वो उस आ, लोहड़ी है, बिहू है, पोंगल है, इन सब के लिए जो है हम अपनी संस्कृति को सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इसके लिए आप लोगों को डबल वैलिडिटी ऑफर भी दिया हुआ है। इसके अंतर्गत भी आप लोगों को जो है अगर बैच में जुड़ना है तो आज बहुत बढ़िया अवसर है। मैं आप लोगों को बैच की जानकारी दे देता हूँ, तैयारी क्या करनी है, कैसे करनी है, वो तो सब बता ही दिया है मैंने आप लोगों को।
अभी अपना कोई प्रश्न है वो छोड़ देना, लेकिन पहले मैं आप लोगों को बैच की जानकारी दे देता हूं, क्योंकि बहुत सारे मैसेज आ गए हैं, सर क्या है, कैसे है, क्या पढ़ा रहे हो। तो भाई आप लोगों के लिए मैं बता दूं, ऑल कोर्सेज में जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक से ऐप डाउनलोड कर लेना। ऐप डाउनलोड करने के बाद जो है यहाँ गवर्नमेंट जॉब एग्जाम में, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम में जाकर के यहाँ से जाना है टीचिंग में। टीचिंग में जाकर के आप लोगों को डी ट्रिपल एस बी पर क्लिक करना है। डी ट्रिपल एस बी पर क्लिक करोगे आप लोग तो एक हमने बनाया है डी ट्रिपल एस बी का महापैक। महापैक का मतलब डी ट्रिपल एस बी का ये है कि कोई व्यक्ति टीजीटी में भर रहा है और वो भी दो दो सब्जेक्ट में, ज़्यादातर लोग, कुछ लोग ऐसा करते हैं जो हिंदी में भी आवेदन कर रहा है, संस्कृत में भी आवेदन कर रहा है, या फिर आप लोग में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो ये जो नॉन टीचिंग वैकेंसीज हैं इसमें भी अप्लाई कर रहे हैं, तो वो अलग अलग बैच ना लेना पड़े, उसे यहाँ से एक जगह ही मिल जाए, तो ये इस पर डबल वैलिडिटी भी है। और मैं आप लोगों को आपका संस्कृत का बैच दिखाता हूँ। देखो मैंने बहुत दिन पहले ये बात कही थी आप लोगों को कि भाई देखो तैयारी करनी है ना तो सच में अभी से कर, तैयारी करनी शुरू करो। कहाँ गया हमारा पाणिनि बैच है? अच्छा, व्यू ऑल पर क्लिक करते हैं तो पाणिनि बैच दिख जाएगा हमें। मैंने बैच का नाम भी पाणिनि रखा। पाणिनि ने जितने परिश्रम से जो है व्याकरण को बनाया है। देखो भाई ये एक लिंक डलवाया, फटाफट से ज्वाइन कर लो। ये लिंक ऐसा है जहां आप लोग जा करके पूरा का पूरा अपनी तैयारी कर पाओगे मेरे साथ जुड़ करके। देखो ये बैच है दो जनवरी से शुरू हुआ है, अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ है। दो जनवरी से जो है इसमें अब तक लगभग सात आठ क्लासेस हुई हैं। क्या तारीख है? तेरह तारीख है, छुट्टियां भी निकाल करके इसमें से आठ नौ क्लासेस हुई हैं। तो ये क्लासेस जो हैं वो आप लोग दिख जाएंगी। इस बैच में आप लोगों को इनरोल करना है तो कर सकते हैं। और इसका टाइम भी आप लोगों को बताऊं, शाम को पांच बजे से छह बजे तक क्लासेस होती हैं। डी ट्रिपल एस बी का बैच बनाते हुए टाइम मैं यही ध्यान रखता हूं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो अध्यापक बन करके पहले से गेस्ट पर पढ़ा रहे हैं, तो वो लोग शाम को ही फ्री हो पाते हैं। उनके लिए स्टडी प्लान मैंने देखो ये स्टडी प्लान भी है, इस पर क्लिक करोगे तो स्टडी प्लान में जाकर के आप लोगों को मैंने क्या क्या पढ़ा दिया है। अभी वर्णमाला पढ़ा दी है, संधियां पढ़ा दी है, संधि की क्लासेस हमारी चल रही हैं अभी, और आपको किस दिन क्या है सब कुछ यहाँ लिखा हुआ है कि हम कितना कितना क्या क्या पढ़ाएंगे और किस हिसाब से पढ़ा रहे हैं। मूल पाठ भी जो है हमारा तीस जनवरी से शुरू हो जाएगा। तो आप लोगों को एक नया बैच और लॉन्च कर देंगे हम लोग, नया बैच लॉन्च कर दूंगा मैं जो अभी उनतीस तीस जनवरी से शुरू हो जाएगा। तो उनतीस जनवरी तीस जनवरी से जो है आप लोगों को नया बैच भी आ जाएगा। उसमें हम लोग पहले साहित्य पढ़ लेंगे। पर अगर आप लोगों को ये लगता है ना कि सच में तैयारी करनी है, उनतीस तीस जनवरी तक के पंद्रह दिन क्यों खराब करने हैं, महापैक ले लो। महापैक में जो पुराना बैच अभी जो आधा पढ़ चुके हैं हम लोग या जितना पढ़ चुके हैं वो भी क्लासेस दिख जाएंगी, और जो नया बैच होगा उसमें भी आप लोगों को नई क्लासेस भी दिखती चली जाएंगी। सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों को मिला करके जो है वो आप लोगों को तैयारी कराएंगे। सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों में आपको मतलब केवल सेक्शन बी की तैयारी नहीं होगी, सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों की तैयारी होगी इस बैच में जुड़ करके आप लोगों को। मैंने सब लिखा हुआ है क्या क्या पढ़ाऊंगा। ये बैच खत्म हो रहा है ग्यारह अप्रैल तक।
इसमें पेपर ये वाला, ये पुराना बैच है जो ग्यारह अप्रैल को खत्म होगा, नया बैच भी जो आएगा उसमें भी आप लोगों को अप्रैल अप्रैल में हम लोग आप लोगों का सिलेबस खत्म करने का टारगेट रखते हैं। पंद्रह मई से आप लोगों का एग्जाम है, ये टारगेट दिमाग में रख करके इस एक ही बैच बनाऊंगा मैं, इसके बाद दोबारा बैच नहीं बनाऊंगा, क्योंकि जो जिसे सिलेक्शन लेना है ना वो आज से पढ़ाई करेगा, कम से कम आज से तो करेगा ही। हालांकि पहले पढ़ाई शुरू कर चुके हैं, जिसे सिलेक्शन लेना है वो कम से कम आज तो पढ़ाई करेगा ही। उसके बाद जो है वो आ, जो लेट जगेगा वो सिलेक्शन कैसे लेगा, मुझे तो ये गणित समझ में नहीं आता है। तो ये हुआ आप लोगों को ये बैच लेना कैसे है। टेलीग्राम का कोई भी क्वेश्चन बैच को लेकर के मन में है टेलीग्राम पे मुझे छोड़ दो, आपका आंसर कर दूंगा। इसमें जो प्राइस आप लोगों को दिखा रहा है ये प्राइस कम हो सकता है अगर आप लोग एक कोड यूज करोगे तो। अगर आप लोग केवल बैच लोगे, ये वाला, इस बैच को अगर आप लोग केवल लेते हो तो यहां आप लोगों को वाई थ्री टू वन ये कोड यूज करके बाईस सौ निन्यानवे रुपए दिख रहा है। कुछ कॉइन्स यूज करोगे वो मिलकर के लगभग इक्कीस सौ रुपए के आसपास आप लोगों को ये बैच पड़ेगा, जो कि सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों के लिए होगा। सेक्शन ए की क्लासेस जो है अभी इसमें आप लोगों को, अभी तो सेक्शन बी की मतलब संस्कृत की क्लासेस दिख रही हैं, सेक्शन बी की क्लासेस आप लोगों को उनतीस तीस जनवरी से दिखनी शुरू हो जाएंगी। ठीक है, कोर्स अपीयरिंग चलेगा मतलब, अच्छा क्लास कैसे चलेगी ये पूछना चाह रहे हो शायद। लाइव क्लास चलेगी, जो क्लास आप लोग देखोगे डेली शाम को पांच बजे लाइव होती है। अगर क्लास में आप उसके साथ ही पी डी एफ अटैच होती है, अगर आप क्लास नहीं ले पाए तो वो जैसे ही क्लास खत्म होती है तुरंत रिकॉर्डेड क्लास भी आप लोग देख पाओगे। ठीक है, एग्जाम दिल्ली में ही होगा, इसका एग्जाम जो है वो दिल्ली में ही होगा, बाहर एग्जाम नहीं होगा कहीं। ज्वाइनिंग भी दिल्ली में ही होगी, ट्रांसफर नहीं है, रोज रोज ट्रांसफर इधर जाओ उधर जाओ। अगर आपकी इच्छा है दिल्ली में एक कोने से दूसरे कोने में जाने की तो खुद से हर साल ट्रांसफर ओपन होते हैं, तो आप लोग अप्रैल में ट्रांसफर ले सकते हो। ठीक है, अब आप लोगों को लेकिन डबल वैलिडिटी का फायदा बताऊं मैं, महापैक ले सकते हो आप लोग। महापैक जो है वो यहां से क्लिक करोगे, महापैक का मतलब यह है कि जो भी बैचेस हैं आप लोगों को उन सभी बैचेस को एक्सेस कर पाओगे, क्योंकि कुछ लोग बिहार में भी एग्जाम देना चाहते होंगे, बिहार की भी तैयारी करा रहा हूं, हालांकि इस बैच से अच्छी तैयारी हो जाएगी आप लोगों की, तो बिहार की भी जो है आप लोगों को तैयारी करनी है तो छह प्लस छह महीने का भी ले सकते हो, बारह प्लस बारह महीने का भी, दो साल के लिए भी, एक साल के लिए भी वैलिडिटी है इसमें। यहाँ जाओगे और इस पर क्लिक करोगे, Y three two one code use करोगे, इसको अप्लाई करोगे तो तीन हजार सात सौ पच्चीस रुपए हैं जो दो साल के लिए है। मतलब यह है कि आप लोगों को दो साल में आने वाले जो दो साल हैं उसमें कोई भी एग्जाम होता है टी जी टी का, उसकी आप लोग तैयारी कर पाओगे। बल्कि छह, अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि जो बैच अभी हमारा चल रहा है पंद्रह दिन खराब नहीं करने हैं, इसमें भी जुड़ जाएं और जो नया बैच आएगा उसमें भी जुड़ जाएं, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ से दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये दिख रहा है, इसमें कोड लगाना होगा Y three two one, Y three two one apply करेंगे तो दो हजार सात सौ उनसठ रुपए। भाई इक्कीस सौ रुपए का एक बैच लोगे, इससे बढ़िया आप लोग जो है लगभग पच्चीस छब्बीस सौ रुपए का ये बैच ले लो, आप महापैक ले लो। इसमें जो नया बैच अभी जो पंद्रह दिन की क्लासेस या एक महीने की क्लासेस मान लो आप लोगों की दो जनवरी से उनतीस तीस जनवरी तक की जो क्लासेस हुई है वो भी मिल जाएंगी आप लोगों को।
पेपर वन भी पढ़ाएंगे, पेपर टू भी पढ़ाएंगे। पेपर वन की भी टीम हमारी पूरी प्रॉपर है। जो जनरल स्टडीज़ है उनको पढ़ाने वाले सब लोग अलग अलग हैं, इंग्लिश अलग पढ़ाने वाले हैं, हिंदी अलग पढ़ाने वाले हैं, और इस बार की टीम बढ़िया है हमारी। तो हर सेक्शन को अच्छा पढ़ाने वाले लोग आप लोगों के लिए हैं, paper one, P two, paper two दोनों मिला करके। और यहाँ से जाकर के क्लास ले पाओगे आप लोग, लाइव क्लासेस जैसे देख ही रहे हो कि भाई आ, कौन सी क्लास कैसे कब कहाँ मिलती है। तो जैसे टी जी टी मैथ्स है, नव ये ये पढ़ाएंगे सर आप लोगों को, हिंदी नवनीत सर हैं या एक दो लोग और हैं जो हिंदी वाले, वो भी उनमें से कोई भी पढ़ाएंगे आप लोगों को। तो ये आप लोगों को यहाँ जाकर के क्लासेस दिख जाएंगी। महापैक का मतलब ये भी फायदा है, ई एम आर एस की वैकेंसी भी आएगी दो हज़ार चौबीस में। महापैक का फायदा ये भी आप लोगों को हो जाएगा, जब DSSSB का एग्जाम दे दोगे और अगर ई एम आर एस की तैयारी करनी है तो वो भी तैयारी आप लोग कर पाओगे। पुराने बैचेस भी हैं, नए बैचेस भी बनेंगे ही, ये सब आप लोगों को फायदा हो जाएगा। D triple S B T G T के लिए एलिजिबिलिटी क्या है बताया तो है भाई, B S C plus C TET paper two, इतने सारे क्वेश्चन नहीं, आप लोगों को सब कुछ बता दिया। वीडियो शुरू से लास्ट तक देखनी पड़ेगी आप लोगों को, कहीं से भी भर सकते हो। फर्स्ट जरूरी नहीं संस्कृत में, मैंने सब कुछ कहानी सुना दी है। बिना सेक्शन ए के आप लोगों का सिलेक्शन होगा नहीं। सिलेक्शन की एकमात्र रास्ता ये है, लिख लो अभी से ही आप लोग अपने झूठ अपने आप को बहकाने के लिए आप लोग कह सकते हो कि चालीस प्रतिशत नहीं है और इसकी ज़रूरत नहीं है, वाकई ज़रूरत नहीं है, लेकिन चालीस नहीं साठ प्रतिशत की ज़रूरत है सिलेक्शन वाले के लिए तो, क्योंकि सीट कम है, लोग तैयार बहुत ज़्यादा हैं। हरियाणा का रिजल्ट नहीं आया, हरियाणा का रिजल्ट आ जाता तो थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता आप लोगों को, कुछ लोग हरियाणा में ज्वाइन कर लेते, लेकिन हरियाणा वाले भी जो हैं वो फॉर्म भरेंगे, तैयारी करेंगे, एग्जाम देंगे, और हरियाणा से ज़्यादा बढ़िया नौकरी दिल्ली की है तो लोग दिल्ली आकर के जो है वो ज्वाइन करेंगे। नमस्ते, क्लास कैसे लेगी मुझे बताना। टेलीग्राम का लिंक दे ही दिया है आप लोगों को, उसमें ज्वाइन कर लेना। कमेंट बॉक्स में भी डलवा रहा हूँ, वहाँ भी आप लोग देख सकते हो। और भाई एक बहुत ज़रूरी बात, डेली क्लास होती है दो बजे, यही दो बजे डेली क्लास होगी। हमारा क्वेश्चन पेपर जो है वो चल ही रहे हैं, तो उसी सीरीज में हम लोग आगे चलते रहेंगे। नमस्ते।